नमस्कार, आज हम एक ऐसे व्यक्तित्व से मिलने जा रहे हैं, उनसे चर्चा करने जा रहे हैं जिनका न सिर्फ नाम अनुपम है, उनका काम भी अनुपम है। Matrix के प्रबंधन के जितने बड़े निर्णय होते हैं उनमें सम्मिलित होने के साथ साथ में बच्चों में एक बहुत फेमस फैकल्टी के रूप में आप अपना स्थान रखते हैं। आप आईआईटीन हैं और आपने अपने सीकर से इस जर्नी को प्रारंभ करते हुए पूरे लंबे समय तक एक कॉर्पोरेट की यात्रा के पश्चात वापस लौट करके सीकर पहुंचते हैं और Matrix जैसे एक बेहतरीन सिस्टम का बड़ा हिस्सा बन करके शेखावाटी की इस विकास यात्रा में अपना योगदान देते हैं। मेरे साथ में है Anupam Sir. सर बहुत बहुत welcome आपका, बहुत बहुत स्वागत आपका। आपका सर नाम भी अनुपम है और Matrix का काम भी अनुपम है। आ, मैं चाहूँगा कि आप अपनी जर्नी को Matrix प्रारंभ करने तक की यात्रा कैसे बनी, कहाँ कहाँ से होकर के गुजरे और कहाँ से आकर के Matrix का पौधा आपने लगाया जो आज एक वटवृक्ष के रूप में हम सबके सामने है।
मैंने देखिए मेरी स्कूली शिक्षा जो है वो ज़्यादातर मेरी उत्तर प्रदेश में हुई हुई है। उस समय मेरे पिताजी उत्तर प्रदेश में पोस्टेड थे। उसके बाद फिर मैंने आईआईटी कानपुर में दाखिला लिया, मैकेनिकल इंजीनियरिंग से मैंने बीटेक करी। वहाँ से पास आउट होने के बाद कॉलेज प्लेसमेंट के थ्रू मैंने बैंगलोर में कॉर्पोरेट जॉब करी, जिसमें मेरी प्रोफाइल थी बिजनेस एनालिस्ट प्रोफाइल थी, जिसमें कोडिंग से रिलेटेड और कंसल्टेंसी मिक्स्ड होती है। उस कॉर्पोरेट जॉब को करने के दौरान मुझे ये रियलाइज़ हुआ कि जिस लाइफ के पीछे आजकल की जनरेशन भागती है, शायद उस लाइफ के लिए मैं नहीं बनाऊँ। मुझे वो कॉर्पोरेट लाइफ कल्चर जिसमें समय की कोई सीमा नहीं होती, आप रात के ग्यारह बजे तक भी ऑफिस में बैठे रहते हैं, शनिवार और रविवार की कहने को छुट्टियाँ होती हैं लेकिन किसी भी समय कोई भी काम आ सकता है, और वो सारा काम किसी और विदेश की कंपनी के प्रॉफिट में जा रहा होता है, वो मेहनत आपकी वहाँ जा रही होती है। वो समहाउ मेरे को उतना सही नहीं लगा और मेरे को हमेशा से मन था कि मेरे को एक बार कोशिश ज़रूर करनी है, मन में ये कसक ना रह जाए कि यार एक बार कोशिश तो कर लेते, क्योंकि हमेशा से लगता था कि मैं चीज़ों को काफ़ी अच्छे से समझा सकता हूँ लोगों को, और लोग मतलब मेरे कहने वाले छोटे बच्चे। तो मैंने हमेशा से मन था कि एक बार कोशिश ज़रूर करेंगे अपन इसमें कुछ करने का। तो मैंने फिर टीचिंग फील्ड में उतरने का निर्णय लिया। पहले पढ़ाया मैंने, उसके बाद फिर 2014 में Matrix की शुरुआत करी अपने साथियों के साथ मिलकर, और आज आप जानते ही हैं Matrix कितना बड़ा ब्रांड बन चुका है।
बिल्कुल सही कह रहे हैं सर आप। आपकी चूँकि स्कूलिंग उत्तर प्रदेश से हुई है, उत्तर प्रदेश को तहजीब का शहर कहते हैं और उत्तर प्रदेश पूरा एक ऐसा राज्य है जिसको बहुत संस्कार के लिए, तहजीब के लिए, व्यवस्थाओं के लिए जाना जाता है। और आज यदि हम Matrix के वर्तमान स्वरूप को देखते हैं तो वो तहजीब, वो संस्कार, वो व्यवस्था हमें उसके हर हर एंगल से देखने में, हर उसके डिपार्टमेंट में, हर सेगमेंट में देखने को मिलती है।
सर, जब 2014 शुरू किया था तो प्रारंभिक रूप से ऐसा होता है कि समाज हम पर विश्वास करता है, वो हमें एक मौका देता है, और हमने देखा कि शेखावाटी ने आपको मौका दिया Matrix को स्थापित होने के लिए, और Matrix ने भी उस मौके का भरपूर लाभ लेते हुए जवाबदेही के साथ अपने कदम, सधे हुए कदम आगे बढ़ाए, और आज एक बड़े ब्रांड के रूप में Matrix एस्टेब्लिश्ड है। मैं ये कह सकता हूं कि शायद Matrix का शैशव काल निकल चुका है, अभी वो जो है वो जवान होने की ओर है, और जब हम जवानी की तरफ कदम बढ़ाते हैं तो हमारे कदम जो हैं वो और सधे हुए होने चाहिए। हमसे अपेक्षाएं समाज की ज़्यादा हैं, Matrix से भी समाज की ज़्यादा अपेक्षाएं हैं, तो इन अपेक्षाओं को कैसे देखते हैं और कैसे पूरा करने के बारे में सोचते हैं सर?
बिल्कुल सही बात है विष्णु जी कि <clears throat> Matrix जो है वो आज कोई नई शुरुआत नहीं कर रहा है। Matrix की नई शुरुआत हो चुकी है और उस पर हम खरे उतर कर हमने सिद्ध कर दिया है कि हमारे ऊपर जिस चीज़ का विश्वास करके पेरेंट्स ने हमारे पास बच्चे भेजे थे, उस विश्वास को हमने पूरा किया है। वो हमारे रिजल्ट से, हमारे बच्चों के फीडबैक से, पेरेंट्स और बच्चों के फीडबैक से कि जो उनका फीडबैक आता है कि सर हमने जो सोच के डाला था बच्चे को वैसी एजुकेशन मिल रही है, आप उस बात से हम बहुत संतुष्ट हैं, वो हमने सिद्ध कर दिया है। इसमें एक बात मैं कहूँगा कि एक कहते हैं कि शिखर पे पहुँचना आसान होता है, लेकिन वहाँ बने रहना बड़ा मुश्किल काम होता है। तो अभी सबसे पहली चीज़ जो हमारे दिमाग में होती है, अगर मैं आपको बोलूँ कि आज हम पेरेंट्स को क्या देना चाहते हैं एक इस्टेब्लिश्ड ब्रांड के रूप में, तो जो पहली चीज़ हमारे प्रायोरिटी लिस्ट में सबसे ऊपर होती है वो ये कि जो रिजल्ट्स हमने दिए हैं, जिसके आधार पे आज इतना विश्वास बनाया है हमने पेरेंट्स के मन में और बच्चों के मन में, हम उस विश्वास को कायम रखें, उस शिखर पे बने रहें। Sikar का जो शिखर पे हमने अपने आप को इस्टेब्लिश किया है कि अच्छे रिजल्ट्स चाहिए आपको JEE में, अच्छे रिजल्ट्स चाहिए आपको स्कूल में, आपको अच्छे रिजल्ट्स चाहिए ओलंपियाड में, वो विश्वास बना रहे और लगातार हम टॉप रिजल्ट्स देते रहे, वो हमारा सबसे टॉप मोस्ट प्रायोरिटी हमारी। दूसरी बात है कि जब हमने शुरुआत करी थी और जब कोविड आया, कोविड से पहले आ, मैं आपको बताऊंगा किस साल में, तो लोगों ने हम पे विश्वास इस तरह से करा था कि भाई नई शुरुआत है, जो लोग शुरुआत कर रहे हैं उनमें काबिलियत बहुत है, उनकी क्वालिफिकेशंस उनको मालूम थी कि ये लोग क्या करके आए हैं ज़िंदगी में, और यंग जनरेशन है, मेहनत कर मेहनत तो बहुत करेंगे, इस बात का भी विश्वास था उनको। और यंग जनरेशन होने से क्या होता है कि नवाचार जल्दी लागू करेंगे अपने सिस्टम में, इस बात का भी लोगों को भरोसा होता है कि नई जनरेशन नई सोच लाती है साथ में, और उसको हमने सिद्ध किया, जिसका प्रमाण आप इस बात से ले सकते हैं कि जब कोविड आया 2020 में, उससे दो साल पहले से हम ऑनलाइन एजुकेशन, मतलब बच्चों की जो ऑफलाइन एजुकेशन है, क्लास क्लास में जो अपन देते हैं, उसमें कैसे टेक्नोलॉजी का प्रयोग करना है, इस बारे में हम दो साल पहले से काम कर रहे थे। हम ऑलरेडी इन चीज़ों के बारे में सोच रहे थे कि बच्चे बीमार पड़ते हैं, बीमार पड़ते हैं तो उनके कुछ टॉपिक्स छूट जाते हैं, उसकी भर उसकी भरपाई कैसे होती है, बच्चा भटकता रहता है कि मेरे को डाउट्स पूछने हैं। उन सब के लिए अगर बच्चे को मान लो रिकॉर्डेड वीडियोस मिल जाएं, उसको अपने क्वेश्चंस के डाउट्स के लिए रिकॉर्डेड सॉल्यूशंस मिल जाएं, उसका टेस्ट पेपर बेस्ड होने की बजाय अगर कंप्यूटर पर इंस्टीट्यूट में ही हो जाए, इन सब चीज़ों के पीछे हम दो साल पहले से काम कर रहे थे। तो वो जो वीडियोस और जिन पे हम काम दो साल पहले से कर रहे थे, उसका हमें कोविड जब आया उस समय बहुत बेनिफिट मिला, हमारे बच्चों को भी मिला और हमें भी मिला कि हमारा आधे से ज़्यादा काम पहले से हो रखा था। बाकी जो बच्चों को घर पे बैठ के पढ़ाने के लिए जो उनके लिए ऐप लॉन्च करनी थी, वो सब चीज़ें हमने जल्दी से करके बच्चों की पढ़ाई में बिल्कुल भी रुकावट आने नहीं दी। मैं ये कहना चाहूँगा लेकिन कि आज जो आपने कहा, मुझसे सवाल था कि Matrix आज एक स्टैब्लिश ब्रांड है, उससे क्या उम्मीदें रखी जाती हैं, तो जैसा कि मैंने कहा, पहली प्रायोरिटी जिस जिस जिन उम्मीदों पे हम खरे उतरे हैं उन पे खरे उतरते रहें और उस शिखर पर बने रहें। दूसरी प्रायोरिटी कि हमारे ऊपर जैसा विश्वास पहले किया गया था कि यंग जनरेशन है, एनर्जेटिक है, नवाचार जल्दी लागू करते हैं, हम उसी विश्वास को कायम रखें कि भले ही आज Matrix को आठ साल हो चुके हों स्टार्ट होते हुए, लेकिन आज भी शिक्षा के क्षेत्र में कहीं पर भी कोई नवाचार लागू हो रहे हैं तो उसको Matrix में जो बच्चे हैं उनको सबसे पहले उसका बेनिफिट दिया जाए। और हम इसके प्रति नए नए एक्सपेरिमेंट्स करते रहते हैं और उन सब में ऑब्वियसली कुछ चीज़ें लागू नहीं हो पाती हैं, कुछ चीज़ें लागू होती हैं, जो अच्छी होती हैं उसी का असर आप फाइनली एक्चुअल एप्लीकेशन देखने को मिलता है।
बिल्कुल सही कहा सर कि युवा लोग हैं और जिस एजुकेशन बैकग्राउंड से आते हैं वहाँ टेक्नोलॉजी तो होनी होनी है, नवाचार भी होनी चाहिए, क्योंकि जीवन में यदि नवाचार नहीं आएगा तो फिर चीज़ें पुरानी पड़ती जाती हैं, वो नए कदम ताल के साथ में चल नहीं पाती हैं। कोविड आया सर, ऐसी घटना थी जिसने मानवता के शायद इतिहास में हम सबने, हमारे पुरखों ने भी पहली बार ही देखा कि हम सब लोग घरों में कैद हो गए। क्योंकि एजुकेशन तो एक कंटिन्यू चलने वाला प्रोसेस है, वो रुक नहीं सकता, लेकिन हमारा जीवन तो रुक सकता है, बीमारी में रुक सकता है, घर के कामों में रुक सकता है। तो Matrix ने तकनीक का इस्तेमाल करके शिक्षा के परिदृश्य को बेहतर कैसे बनाया, स्टूडेंट्स को ईजी कैसे बनाया, और चूंकि टेक्नोलॉजी है वो एक दुधारी तलवार भी होती है, उसके अपने फायदे भी होते हैं तो अपने नुकसान भी होते हैं, तो आप ये कैसे अश्योर करेंगे कि आप टेक्नोलॉजी के यूज़ के माध्यम से चीज़ों को, शिक्षा के परिदृश्य को और बेहतरीन बनाते चले जाएंगे?
देखिए, और बेहतर बनाने के लिए तो फ्यूचर में जो भी चीज़ होने वाली है उसके बारे में तो मैं अभी नहीं बता सकता, लेकिन जो हम ऑलरेडी कर रहे हैं उसके बारे में आपको कुछ जानकारी दे सकता हूँ। जैसा कि मैंने ऑलरेडी पहले भी कई बार जब भी पेरेंट्स के समक्ष आपके ज़रिए आया हूँ मैं, मैंने बताया है कि हम लोगों ने वीडियोस और इन सब चीज़ों पे काफ़ी मेहनत करी है, बच्चों को इसका काफ़ी बेनिफिट मिला है कोविड के समय में। लेकिन अब कोविड जा रहा है, अब पूरी तरह से क्लासेस ऑफलाइन लग रही हैं, तो ऑनलाइन जो वीडियो लेक्चर्स हैं, जैसा कि मैंने कहा बच्चा बीमार पड़ जाए, उसके एक दो लेक्चर छूट जाएँ, तो वो सब चीज़ें कवर करने के लिए वीडियो लेक्चर्स की अवेलेबिलिटी कि बच्चा कुछ नहीं, उसकी दो दिन की क्लास छूटी, उस दो दिन के वीडियोस आराम से कंप्यूटर पर बैठ के देख लेता है और उसका कोई भी टॉपिक छूटे बिना वो जहाँ पर क्लास चल रही है वहीं से वापस क्लास के साथ कंटिन्यू कर लेता है। दूसरा, ज़्यादातर अपने शेखावाटी के बच्चों के साथ एक ये दिक्कत भी है कि क्योंकि बैकग्राउंड जो है उनका थोड़ा सा गाँव के क्षेत्र का होता है तो उनको कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट की आदत नहीं होती है। तो पहली बार कंप्यूटर चलाना और कागज़ पे पेपर करने की जो स्पीड होती है उनके क्वेश्चन सवालों को करने की, उस स्पीड में बड़ी कमी आ जाती है जब कंप्यूटर पे डेट देख कर करना होता है। उसकी आदत डालने के लिए हमने यहाँ पर 300 कंप्यूटर की लैब बनाई, जिसमें बच्चों को सारे टेस्ट उनके ऑनलाइन करवाए जाएँ, जिससे कि वो फाइनल एग्ज़ाम दे उससे पहले पंद्रह बीस बार उन्होंने यहाँ पर देख दे रखा हो तो उसकी हैबिट हो जाए। तीसरा, आप ये समझ सकते हैं कि हमने बच्चों के लिए और पेरेंट्स के लिए एक सेपरेट ऐप लॉन्च कर रखी है, जिस ऐप को पेरेंट्स भी और बच्चे अपने फ़ोन में इंस्टॉल कर सकते हैं। उस ऐप के माध्यम से हम बच्चों को कोई भी काम की इन्फॉर्मेशन होती है, जैसे मान लीजिए कोई नया आ, कोई एग्ज़ाम आ रहा है जिसका एप्लीकेशन फॉर्म की लास्ट डेट आने वाली है, तो हम बच्चों को क्लास में तो बताते ही हैं, बट कई वही बात जैसा कि आपने कहा कई बच्चे क्लास में एबसेंट होते हैं जिस कारण से इन्फॉर्मेशन पहुंच नहीं पाती, तो क्लास में बताने के साथ साथ वो सारी इन्फॉर्मेशन, इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन उनकी एप्लीकेशन पे भेज दी जाती है, पेरेंट्स के भी बच्चों के भी। भाई किस एक जगह मिस होती है तो दूसरी जगह किसी को वो इन्फॉर्मेशन पता चल जाएगी। उसके अलावा बच्चों का टाइम टेबल, जो वीकली टाइम टेबल होता है वो उनको एप्लीकेशन पे मिल जाता है, वो यहाँ पर भी मिलता है, एप्लीकेशन में भी मिलता है, जैसे कि बच्चों को पहले से पता रहता है कि भाई इस दिन ये पीरियड होगा, उस हिसाब से मेरे को होमवर्क और नोटबुक लेकर आनी है। तीसरा, बच्चों की जो टेस्ट की परफॉर्मेंस होती है, रिजल्ट जो आता है कि टेस्ट तो दे दिया हमने इंस्टीट्यूट में आके कंप्यूटर पर बैठ के, अब उसका रिजल्ट जो है वो भी एप्लीकेशन पे पब्लिश हो जाता है। एप्लीकेशन पे पब्लिश होने का फ़ायदा ये है कि पेरेंट्स को हमसे फ़ोन करके या बच्चे से पूछने की ज़रूरत नहीं है कि बच्चे तेरे नंबर कैसे आ रहे हैं और उसमें तो बाकी बच्चों की तुलना में कैसा कर रहा है।
रियल टाइम
रियल टाइम उनको देखने को मिल जाता है कि भाई ठीक है मेरे बच्चे के नंबर 200 आए, बट बाकियों के कैसे आए उसकी तुलना में मेरा बच्चा कैसा कर रहा है, पेपर आसान था तो सबके ज़्यादा आए होंगे, इस तरह की चीज़ें। तो वो सारी एनालिसिस पेरेंट्स घर पे बैठ के देख सकते हैं, बच्चा देख सकता है, हर क्वेश्चन के बारे में जान सकता है कि ये क्वेश्चन मेरे से नहीं हुआ तो बाकी कितने लोगों से हुआ, इसका मतलब है क्वेश्चन आसान था अगर ज़्यादातर लोगों। तो ये सारी चीज़ें आज क्यों संभव हो पाई हैं? क्योंकि हम टेक्नोलॉजी के ऊपर पिछले चार साल से, कोविड को तो दो साल हुए, हम चार साल से काम कर रहे हैं उस पर और आगे भी करते रहेंगे।
आ, सर बहुत अच्छी बात आपने बताई। एक्चुअल में आ, आप जिस फील्ड से हैं, आप आईआईटीएन हैं, चाहे हम JEE की बात करें, चाहे हम NEET की बात करें, चाहे आज की तारीख में तो स्कूलिंग भी और जितने भी ओलंपियाड्स वगैरह, ये सब किसी युद्ध से कम नहीं है सर। जैसे क्रिकेट में देखते हैं कि कौन सा खिलाड़ी कौन सा शॉट कमज़ोर खेल रहा है, किसकी बॉल कैसे कमज़ोर आ रही है, तो बैठ के एनालिसिस करते हैं, वहाँ से चीज़ों को आगे बढ़ाते हैं। वैसे ही आपने शिक्षा को भी इतना ज़्यादा टेक्नोलॉजी फ्रेंडली बना करके इस तरह से उसको एनालिसिस के मोड में ला दिया है कि कोई भी बच्चा अपना पर्टिकुलर जहाँ पॉइंट उसकी कमी है वो अपना एक एनालिसिस कर सकता है और वहाँ से चीज़ों को बेहतर बना सकता
किसी भी गलती को सुधारने का पहला कदम होता है पहचानना कि गलती कहाँ हो रही है।
है। डायग्नोसिस होना उसका ज़रूरी है, और वो डायग्नोसिस आपने किया।
बिल्कुल, डायग्नोसिस होना।
सर बहुत बहुत धन्यवाद आपका। और एक चीज़ और कि चूँकि आप खुद भी एक बच्चों के लिए अपने आप में एक रोल मॉडल की तरह हैं, क्योंकि आपने एक अच्छी यात्रा के बाद एक अच्छा संस्थान भी खड़ा किया, बेहतरीन संस्थान है जिसमें शिक्षा भी है, संस्कार भी है, एक बेहतर इंसान भी हम सब लोग बनाने का प्रयास कर रहे हैं। तो मैं ये चाहूँगा कि शेखावाटी के पेरेंट्स को, बच्चों को आपकी तरफ से कोई मैसेज हो तो ज़रूर।
देखिए, मेरा तो यही मैसेज होगा आप सभी से कि जैसा विश्वास आपने हम पर अब तक दिखाया है वो विश्वास बनाए रखें, क्योंकि जो मैंने बातें कही उस विश्वास को कायम रखने के लिए हम आज हर दिन तत्पर हैं और तत्पर रहेंगे आगे भी। अगर आप ये विश्वास हमारे ऊपर बनाए रखेंगे तो मैं आपको वादा करता हूँ कि हम उस पर खरे उतर के दिखाएंगे।
चलिए सर, बहुत बहुत धन्यवाद। और मैं भी दर्शकों से ये कहना चाहूँगा कि शेखावाटी का पूरा शिक्षा परिदृश्य बदल रहा है और उसमें एक बड़ी भूमिका Matrix निभा रहा है। Matrix के जो नवाचार हैं, Matrix के जो नए नए प्रयोग हैं, Matrix की टीम के जो सार्थक, समर्पित, निष्ठावान प्रयास हैं, उन प्रयासों को और गति मिलेगी जब आपका साथ और विश्वास बना रहेगा। इसे बनाए रखिए। आइए मिलकर के एक नया भारत बनाते हैं, नया राजस्थान बनाते हैं, नई शेखावाटी की पहचान बनाते हैं। धन्यवाद।